जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, 11 मार्च 2021 को महाशिवरात्रि का पर्व है और महाशिवरात्रि का पर्व भगवान शिव को, भोलेनाथ को समर्पित है। जहां भोलेनाथ की बात हो वहां नंदी की बात ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है? नंदी भगवान शिव के वाहन है और आपने देखा होगा कि लोग अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए नंदी के कान में कुछ शब्द बोलते हैं, लेकिन उस मन्नत में क्या कहना चाहिए, कौन से वो शब्द हैं जो मन्नत के दौरान बोलने चाहिए, कौन से कान में कहें और किस स्थान पर बोलने चाहिए। दोस्तों, सबसे पहली बात, जब भी कोई अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए नंदी के कान में कुछ शब्द कहता है तो उन्हें विश्वास होता है। सबसे बड़ी बात होती है विश्वास की, आस्था की। अगर आपके मन में विश्वास है, आस्था है भगवान शिव के प्रति, तो ही आप इसे करें, अन्यथा आप इसे ना करें। क्योंकि जब मन में विश्वास होता है, किसी चीज़ के प्रति आस्था होती है, तो वो मनोकामना ज़रूर पूरी होती है। कहते हैं ना कि जब हम किसी के बारे में अच्छा सोचते हैं तो अच्छा ही होता है, और अगर हमने एक धारणा बना ली गलत तो वो गलत ही होता है। बस यही सोचकर आपको ये करना है। नंदी के कान में कही गई बात भगवान शिव तक पहुंचती है और वो पूरी होती है। आप जिस भी भाव से नंदी के कान में अपनी मनोकामना बोलेंगे, उसी भाव से नंदी भगवान शिव को आपकी मनोकामना पहुंचाते हैं। अब आप कहेंगे कि जब साक्षात भगवान शिव ही बैठे हैं तो नंदी के माध्यम से क्यों उन्हें हम अपनी बात पहुंचाएं? लेकिन इसके पीछे एक रहस्य है। नंदी ग्राम जो हैं वो भगवान शिव के बहुत प्रमुख हैं। कहा जाता है कि नंदी पूर्व जन्म में शिलाद ऋषि थे। उन्होंने हजारों वर्षों तक तपस्या करके भगवान शिव को प्रसन्न किया और उनसे ये वरदान मांगा कि वो हमेशा उनके साथ रहेंगे। और भगवान शिव ने तपस्या से प्रसन्न होकर शिलाद ऋषि को अपने वाहन के रूप में, नंदी के रूप में हमेशा अपने पास रखने का वरदान दे दिया। तभी से वो नंदी के रूप में शिव जी के साथ पूजे जाते हैं, शिव जी के साथ रहते हैं। और शिव पुराण के अनुसार भगवान शिव हमेशा तपस्या में लीन रहते हैं। बंद आंखों से भी संपूर्ण जगत के संचालन में सहयोग करते हैं। लेकिन जो नंदी महाराज हैं वो चैतन्यता का प्रतीक हैं। खुली आंखों से, खुले कानों से सभी बातों को भांप लेते हैं। पुराणों के अनुसार भगवान शिव की तपस्या में विघ्न ना पड़े, इसलिए नंदी जी महाराज चैतन्य अवस्था में उनके कोप स्थल के बाहर बैठे रहते हैं, ताकि जो भी भक्त भगवान शिव के पास अपनी समस्या लेकर आए तो नंदी उन्हें वहीं रोक लेते हैं और किसी बाहरी विघ्न से तपस्या में विघ्न ना पड़े, इसलिए भक्त नंदी के कान में अपनी मनोकामना रखते हैं, अपनी इच्छा पूर्ति की बात करते हैं।
और शिव की तपस्या से बाहर आने पर नंदी जी भक्तों की सारी बातें जस की तस भगवान शिव के सामने कह देते हैं। और नंदी शिव के सामने कोई भी बात बताने में कोई भेद नहीं करते। अब बात आती है कि नंदी के कान में हम किस तरह से कहें, क्या बात कहें। देखिए, जब आप नंदी के कान में अपनी मनोकामना रखते हैं, कोई बात कहते हैं, तो इसके कुछ नियम हैं। इस बात का ध्यान रखें कि जो भी बात आप नंदी के कान में कह रहे हैं वो आप तक और नंदी के कान तक ही सीमित रहे, कोई और उसे ना सुने। बहुत धीरे से बोलें, नंदी के कान के बिल्कुल पास जाकर बोलें और अपने होठों को दोनों तरफ से हाथों से ढक लें ताकि आपके कहे गए शब्दों का कोई अनुसरण ना करे, कोई सुने ना। और नंदी के कान में कभी भी किसी की बुराई, किसी का बुरा चाहने की इच्छा ना रखें। जो भी कहना है आपको अपने लिए कहना है, इस बात का आप विशेष रूप से ध्यान रखें। और आप जब नंदी के कान में कुछ कहते हैं तो उसके बाद उन्हें फल वगैरह कुछ अर्पित करें, उनके चरण स्पर्श करें और साथ ही हर हर महादेव का जयकारा आप लगाएं। और इस बात का ध्यान रखें कि जो भी बात आप नंदी के कान में बोल रहे हैं वो बाएं कान में बोलें। हर हर महादेव। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।